police ke aane se pahle chor bhag चुकेगा, इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो दोस्तों ऐसे सेंटेंस में दो कार्य होगा, जैसे कि इस सेंटेंस में है पुलिस का आना और चोर का भागना। तो ऐसे सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने के लिए जो कार्य पहले होगा उसकी इंग्लिश पहले लिखते हैं। तो इसमें पहले क्या होगा, पहले चोर भाग चुकेगा। तो ये futureperfect tense का सेंटेंस है और ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो futureperfect के अफर्मेटिव सेंटेंसेस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का नियम होता है, पहले सब्जेक्ट लिखते हैं और इस सेंटेंस का सब्जेक्ट है चोर भाग चुकेगा, यानी कि चोर जो है सब्जेक्ट है। तो चोर की इंग्लिश पहले लिखेंगे द थीफ, उसके बाद शैल हैव या विल हैव में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब लगाना है, तो यहाँ पे विल हैव रहेगा, उसके बाद वर्ब का थर्ड फॉर्म। और इस सेंटेंस का वर्ब है भाग चुकेगा, यानी कि भागना। भागना को इंग्लिश में रन अवे कहते हैं। तो रन का थर्ड फॉर्म भी रन होता है, तो हम लिखेंगे रन अवे। उसके बाद पहले की इंग्लिश लिखेंगे बिफोर, उसके बाद लिखना है आपको जो कार्य बाद में होगा उसकी इंग्लिश हम लिखते हैं बिफोर के बाद सिंपल प्रेजेंट टेंस के नियम से। तो ये है पुलिस के आने की जो इंग्लिश है उसे सिंपल प्रेजेंट टेंस के नियम से, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस के नियम से लिखने पर यह हो जाता है द police comes. Police ke aane se pahle chor bhag चुकेगा, इस सेंटेंस की इंग्लिश होती है the thief will have run away before the police comes. दोस्तों यदि सेंटेंस नेगेटिव होता, जैसे कि पुलिस के आने से पहले चोर नहीं भाग चुकेगा, तब विल के बाद नॉट लिखते हैं, यानी कि हैव से पहले नॉट लिखते हैं। तो ये हो जाता है the thief will not have run away before the police comes. यदि आपको ऐसे सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने में कुछ समझ में नहीं आया तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और यदि आप ऐसे सेंटेंसेस का और भी ट्रांसलेशन वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल की प्ले लिस्ट में जाएं। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो रोज़ाना ट्रांसलेशन सीखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.